अक्सर लोग अपने घर, दुकान या ऑफिस के लिए brodband connection लेते समय कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो किसी पॉपुलर कंपनी के साथ जाएं या फिर किसी लोकल कंपनी का fiber connection लगवा लें। मुझे भी अपने घर में एक fiber connection लगवाना था, तो मैं भी कंफ्यूज था कि मैं अपने घर में एयरटेल का एक्सट्रीम fiber connection लगवाऊं या फिर jio fiber लगवा लूं या फिर मेरे घर के आसपास fiber connection प्रोवाइड कराने वाली किसी भी लोकल कंपनी का fiber connection लगवा लूं। तो यदि आप भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि आप अपने घर, दुकान या ऑफिस के लिए कौन सा fiber connection लें, किस कंपनी के साथ जाएं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं अपना सात दिन का पूरा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। पहले दिन से लेकर सातवें दिन तक मैंने कौन सा fiber connection चूज किया, कितने दिन के अंदर मेरे घर में fiber connection लग गया, मुझे किस किस परेशानी का सामना करना पड़ा, पहले दिन से लेकर सातवें दिन तक कितनी बार उसका नेटवर्क गया और मुझे fiber connection लेते समय कितना पैसा देना पड़ा। मुझे अपने घर के लिए एक fiber connection लेना था, परंतु मैं ये डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि मैं किस कंपनी के साथ जाऊं, क्योंकि मेरे घर के बाहर airtel xstream fiber के भी बैनर लगे हुए थे और comway कंपनी के भी बैनर लगे हुए थे। मैंने दोनों कंपनीज के प्लान को कंपेयर किया तो मुझे comway के प्लान सस्ते लगे। मैंने comway के बैनर के ऊपर जो कस्टमर केयर का जो नंबर लिखा था उसके ऊपर 17 अप्रैल 2022 यानी कि संडे को कॉल किया और उनसे कहा कि मुझे अपने घर में कनेक्शन लगवाना है। उन्होंने मुझसे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस और पिन कोड पूछा। मेरे पास दो घंटे के बाद कॉल आया, परंतु उस समय रात हो चुकी थी, तो मैंने मंडे को सुबह 10 बजे उन्हें फिर से फ़ोन किया कि मुझे अपने घर में fiber connection लगवाना है। उन्होंने मुझसे मेरा एड्रेस लिया और मात्र एक घंटे के अंदर अंदर मेरे पास मेरे एरिया के comway सर्विस प्रोवाइडर का कॉल आया। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या आप घर पर हैं? मैंने कहा हाँ जी मैं घर पर हूँ। मात्र आधे घंटे के अंदर अंदर वो मेरे घर पर आ गए। यहाँ तक तो comway की सर्विस बिल्कुल फास्ट थी। मैंने उनसे कहा कि आप मुझे comway का इंस्टॉलेशन चार्ज बताइए और इसका अगर कोई और चार्ज है तो वो भी बताइए। तो उन्होंने कहा कि इसका कोई भी इंस्टॉलेशन चार्ज आपको नहीं देना होगा, आपको केवल दो हज़ार रुपये डिपॉजिट चार्ज देना होगा जो कि रिफंडेबल है, यानी कि आप जब भी इस कनेक्शन को बंद करवाएंगे तो आपके दो हज़ार रुपये आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। तो मैंने comway की वेबसाइट पर कुछ प्लान चेक किए थे, जिन प्लान्स के बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, क्योंकि इस वीडियो के अंदर केवल हम अपने पहले दिन से लेकर सातवें दिन तक का पूरा एक हफ्ते का एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं। तो मैंने पहले ही comway की वेबसाइट पर जाकर comway के सारे प्लान चेक किए थे, जिनमें से एक प्लान मुझे अपने घर के लिए लेना था, जो प्लान था 120 एमबीपीएस की स्पीड के साथ चार सौ आठ रुपये मंथली का, जो कि मुझे छः महीने का इकट्ठा लेना था। उसके बाद नौ महीने तक मुझे कोई भी पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं थी। तो मेरे घर पर आए सर्विस प्रोवाइडर ने मुझे डिटेल के साथ समझाया कि मुझे दो हज़ार रुपये कनेक्शन का डिपॉजिट चार्ज देना होगा जो कि रिफंडेबल होगा, और जो भी मैं प्लान लेता हूं comway का, उस प्लान के साथ में मुझे 18% जीएसटी जोड़ कर देना होगा। तो इस प्लान का मुझे मंथली पड़ेगा चार सौ इक्यासी रुपये अठारह परसेंट जी एस टी जोड़ने के बाद। मैंने कहा कि ठीक है, आप मुझे ये प्लान दे दीजिए और मेरे घर में comway का fiber connection लगवा दीजिए। मैंने उन्हें दो हज़ार रुपये दिए, आधार कार्ड की फ़ोटो दी और एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो दिया। आप यहाँ स्क्रीन पर भी देख सकते हैं 18 अप्रैल 2022 मंडे को मैंने जो 2000 रुपये डिपॉजिट की पेमेंट की थी उसका स्क्रीनशॉट। मेरे मोबाइल पर मुझे एक ओटीपी रिसीव हुआ, जिस ओटीपी को उन्होंने डालकर मेरी रिक्वेस्ट को सबमिट कर दिया। जब वो जाने लगे तो मैंने उनसे कहा कि कितनी देर में मेरे घर पर कनेक्शन लग जाएगा। उन्होंने कहा कि एक घंटे के अंदर आपके घर पर कनेक्शन लग जाएगा। मैं दोपहर तक इंतजार करता रहा, ना तो मेरे पास कोई कॉल आया, ना मैसेज आया, ना तो मेरे घर पर कोई भी कनेक्शन लगाने आया। मैंने दोबारा से उन्हें कॉल किया कि आपने तो कहा था कि एक घंटे में आपके घर पर कनेक्शन लग जाएगा। उन्होंने कहा कि लड़के कहीं और चले गए थे, अभी अभी आए हैं और लंच कर कर सीधा आपके घर पर आएंगे और आपका कनेक्शन आज ही लग जाएगा। मैं इंतजार करता रहा, शाम हुई, रात हुई, परंतु ना तो मेरे पास कोई कॉल आया, ना मैसेज आया, ना ही मेरे घर पर कोई भी कनेक्शन लगाने आया। उसके बाद 19 अप्रैल ट्यूसडे को मैंने सुबह साढ़े दस बजे उन्हें फिर से कॉल किया और उनसे कहा कि अभी तक मेरे घर पर कनेक्शन नहीं लगा है, आप बताइए मुझे कब तक मेरे घर पर कनेक्शन लगेगा। उन्होंने एक घंटे के बाद मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे ये मैसेज किया, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिस पर लिखा है सॉरी फॉर डिले सर, आज ही आ जाएगा, और नीचे लिखा है कनेक्शन आपका। मैं निश्चिंत होकर बैठ गया, पूरा दिन इंतजार किया, दोपहर हुई, शाम हुई, परंतु दूसरे दिन भी मेरे घर पर ना तो मेरे पास कोई कॉल आया, ना ही मेरे घर पर कोई कनेक्शन लगाने वाला आया। फिर नेक्स्ट डे 20 अप्रैल 2022 वेडनेसडे को मैंने डायरेक्ट Comway के कस्टमर केयर पर कॉल किया, जिसकी मेरे पास पूरी रिकॉर्डिंग भी है। मैं यहाँ पर सुनाकर आपका टाइम व्यर्थ नहीं करना चाहता। मैंने अपनी समस्या को कस्टमर केयर पर डिटेल के साथ बताया कि मैंने संडे को कॉल किया था, मंडे को मेरे पास इस तरीके से मेरे लोकल एरिया के सर्विस प्रोवाइडर का कॉल आया और मात्र आधे घंटे के अंदर मेरे घर पर आकर मेरी कनेक्शन की रिक्वेस्ट को आधे घंटे के अंदर ही सबमिट कर दिया गया और मुझसे कहा गया कि एक घंटे के अंदर आपके घर पर कनेक्शन लग जाएगा। मुझे कस्टमर केयर पर कॉल करते समय थोड़ा गुस्सा भी आ गया। मैंने उनसे कहा कि कंपनी की कोई जिम्मेदारी है या नहीं, मेरा यूट्यूब पर एक चैनल है और मैं बहुत ज़्यादा उत्साहित था कि मैं अपने घर पर जो भी फाइबर का कनेक्शन लगवाऊंगा उसके बारे में अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो बनाकर अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। अब आप ही बताइए कि मैं अपना एक्सपीरियंस क्या शेयर करूं। उन्होंने कहा कि आज नहीं तो कल आपका कनेक्शन लग जाएगा। मैंने उनसे कहा कि Comway कंपनी कितना समय लेती है एक व्यक्ति के घर में कनेक्शन लगाने के लिए, तो उन्होंने कहा कि कंपनी तीन दिन का समय देती है। मैंने कहा ठीक है, आज तीसरा दिन है, अगर आज शाम तक मेरे घर पर कनेक्शन नहीं लगता है तो मेरा जो रिफंडेबल दो हज़ार रुपये डिपॉजिट का चार्ज लिया है वो मुझे कल रिटर्न करवा दीजिए। मैंने उनसे पूछा भी कि आप मुझे ये बताइए कि यदि आज शाम तक मेरे घर पर कनेक्शन नहीं लगता है तो मुझे मेरा दो हज़ार रुपये वापस कैसे मिलेगा, परंतु शायद कस्टमर केयर पर इसका कोई जवाब नहीं था।
उन्होंने मुझसे कहा कि आज शाम तक आपके घर पर कनेक्शन लग जाएगा। मैंने कहा ठीक है, आप लगवा दीजिए, नहीं तो मेरा दो हज़ार रुपये मुझे वापस लौटा दीजिए। इसके दो से ढाई घंटे के बाद 20 अप्रैल 2022 को ही Comway सर्विस प्रोवाइडर का मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज आया, जिस पर लिखा था आज चार बजे तक हो जाएगा कनेक्शन आपका, सॉरी दो दिन हो गया सर। ठीक दो बजे मेरे घर पर Comway fiber connection लगाने के लिए कर्मचारी पहुंच गए और फाइनली एक से डेढ़ घंटे के अंदर मेरे घर पर Comway fiber connection लग गया, परंतु वो चालू नहीं हुआ। डेढ़ घंटे या दो घंटे के अंदर मेरा कनेक्शन चालू हो गया। मेरे पास कॉल आया, मुझसे प्लान की पेमेंट करने को कहा गया। मैंने प्लान की पूरी पेमेंट कर दी और मेरा नौ महीने का 120 एमबीपीएस वाला 408 रुपये मंथली का प्लान एक्टिवेट हो गया। उसके अगले दिन यानी कि 21 अप्रैल 2022 थर्सडे को दोपहर को कनेक्शन चला गया। आप यहाँ स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं ये अगले दिन का है, जिसके ऊपर रेड लाइट चल रही है। रेड लाइट जलने का अर्थ है कि आपका इंटरनेट का कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो चुका है। मैंने वापस कॉल किया कि आपका कनेक्शन तो अभी 24 घंटे भी नहीं हुए और डिस्कनेक्ट हो गया। उन्होंने कहा कि आपके एरिया के अंदर काम चल रहा है, जैसे ही वो काम कंप्लीट हो जाता है तो आपका इंटरनेट फिर से चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से अभी 24 घंटे भी नहीं हुए थे कि मेरा इंटरनेट कुछ देर के लिए चला गया और कुछ घंटे के बाद मेरा internet connection फिर से चालू हो गया। इसके बाद छठे दिन यानी कि 22 अप्रैल 2022 फ्राइडे को मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हुई internet connection में, ना ही स्पीड में इंटरनेट की कोई प्रॉब्लम हुई। परंतु सातवें दिन सैटरडे यानी कि 23 अप्रैल 2022 को मेरे मोबाइल नंबर पर ये मैसेज आया, जिस पर लिखा था कि आपके एरिया में टीम काम कर रही है तो 120 मिनट यानी कि दो घंटे तक आपके एरिया में Comway की सर्विस कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अफेक्टेड होगी। तो फ्रेंड, ये था मेरा Comway fiber connection के साथ में एक हफ्ते का एक्सपीरियंस। I hope कि आपको इस वीडियो से ये समझने में आसानी होगी कि आपको अपने घर के लिए, अपनी दुकान के लिए या अपने office के लिए कौन सा कनेक्शन लेना चाहिए। यदि इस वीडियो के अंदर बताई गई इन बातों को आप इग्नोर कर सकते हैं तो आपके लिए Comway कनेक्शन एक बेस्ट कनेक्शन हो सकता है, क्योंकि Comway आपको बहुत ही कम प्राइस में 120 एमबीपीएस तक की स्पीड का इंटरनेट प्रोवाइड करा देता है। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे Comway के सारे प्लान्स के बारे में, और आप यदि एक महीने का प्लान लेते हैं तो आपको कितना पैसा देना होगा, और यदि छः महीने या बारह महीने का प्लान लेते हैं तो आपको उसका कितना पैसा देना होगा। उस वीडियो का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।